Hello everybody, a big welcome to this very very extremely special session. अच्छा, मैं इसको स्पेशल क्यों बोल रहा हूँ उसके देखो बहुत सारे रीजंस हैं, लेकिन मैं आपको एक परफेक्ट रीजन बताऊंगा कि यहाँ पे जो हम क्वेश्चंस देखने जा रहे हैं या फिर इसका नोट कंप्लीटली आपके पास डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे रहेगा। इसमें हमने 50 क्वेश्चंस ऐसे डाले हैं जो आप कह सकते हो कि Deenbandhu sir के वो मोस्ट प्रेडिक्टेड क्वेश्चंस में से एक है, ठीक है। Not just Deenbandhu sir but, uh, Vedantu के और भी कई सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं इस पेपर को बनाने में। टोटल 50 क्वेश्चंस हैं आपके पास और आप समझ जाओ कि इनमें से ही आपके बहुत सारे क्वेश्चंस या इस तरह के ही बहुत सारे क्वेश्चंस आपके पेपर में आने वाले हैं, ठीक है। तो यार मैं आपको कहता हूं कि बहुत तरीके से आप इस पूरे नोट्स को, हर चीज को बहुत अच्छे से गो थ्रू करो, ठीक है। And the most important part is that सारे क्वेश्चंस पेपर के पहले आप लगा लेना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस एंटायर सेशन का आपको पीडीएफ मिल जाएगा। मैं क्वेश्चंस सॉल्व नहीं करने वाला हूं सारे के सारे, बस मैं आपको थोड़े-थोड़े हिंट्स देने वाला हूं कुछ क्वेश्चंस में, ठीक है। अपन स्टार्ट करते हैं सेशन को और ये आप समझ सकते हो कि one of the most important sessions में से एक है, ठीक है। तो कोशिश करो कि आप एंड तक इसको पूरा देखो, सारे क्वेश्चंस को अच्छे से देख लो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो बच्चों ये आपका स्केड्यूल है for the upcoming days also, उसको ध्यान में रखो and let's directly go through the next thing, ठीक है। तो बच्चों ये भी एक चीज है जिसको आपको समझना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है कि आपको टर्म 2 भी देना है, बहुत सारी चीजें हैं, तो keep this also in mind, okay. चलो अभी let's go further and we'll discuss about today's plan. So we have part A, that is unit wise MCQs, then we have part B, basically case study based questions, and in total we have 34 questions. आपको पता है कि टोटल क्वेश्चन लाइक पता है कि that, uh, 2 question from each chapter है, मतलब काफी कुछ, काफी कुछ मिक्सअप करके रखा हुआ है, uh, टोटल, uh, मतलब टोटल तरीके से मिक्सअप करके रखा हुआ है, ठीक है। और आप कोशिश करो कि इसको बहुत ध्यान से आप, uh, पीडीएफ को डाउनलोड करो और the most important thing is that ये सारे क्वेश्चंस जरूर से जरूर लगा लेना। चैट बॉक्स में अभी एक प्रॉमिस लिख दो आप कि हाँ जी सर हम लगाएंगे। पार्ट ए पे चलते हैं। रियल नंबर से आप देखो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन दिया हुआ है और अगर मैं आपको बताऊं कि इसको कैसे करना है तो बड़े आराम से आप कर सकते हो। एक मार्क्स का है, ए का वैल्यू दिया है, बी का वैल्यू दिया है और वैल्यू नहीं दिया हुआ है, उसको प्राइम फैक्टराइज करके दिया हुआ है, ठीक है। एलसीएम बोला हुआ है, ये आपको एन की वैल्यू निकालने को बोला हुआ है। एन क्या हो सकता है, आपको पता है कि एलसीएम का मतलब होता है, देखो सिंपल सी बात है, 3 की पावर पे एन है, एलसीएम के केस में आप किसी भी प्राइम नंबर का मैक्सिमम पावर लेके जाते हैं। यहाँ पे थ्री की पावर वन है, यहाँ पे थ्री की पावर वन है और यहाँ पे थ्री की पावर टू है। मतलब ए, बी और सी में कहीं पे तो थ्री की पावर टू होगी, पहले और दूसरे में तो थ्री की पावर टू नहीं है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे थ्री की पावर टू रही होगी, तो एन की वैल्यू डायरेक्टली टू बिना किसी डाउट के, तो आंसर इज बी। मैं आपको बता रहा हूँ हर क्वेश्चन का आंसर भी आपके पास दिया हुआ है, तो ये बहुत बेस्ट तरीके का पेपर है, इसको प्लीज आप सबके सब बच्चे सॉल्व कर लेना। मोस्ट प्रेडिक्टेड क्वेश्चन है ये, इनको जरूर से जरूर लगा लेना। बिल्कुल सिमिलर अगला क्वेश्चन है कि if a is equal to two n plus thirteen, b is equal to n plus seven, where n is a natural number, find the HCF of a and b. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आपको एक काम करो, where n is a natural number, तो n is a natural number ना बच्चों, तो आप एक काम कर सकते हो, आप n की कुछ वैल्यूज रख के देख लो। एग्जाम्पल के लिए मान लो हमने अगर n की वैल्यू वन ली, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं, तो a हो जाएगा आपका टू प्लस थर्टीन या फिर कह लो आप फिफ्टीन, b हो जाएगा आपका n प्लस सेवन, मतलब सिंपल सी बात है one plus seven that will be equals to eight. आप जनरली देख पा रहे हो सर ऐसा है कि इन दोनों के बीच में तो सर एचसीएफ सिर्फ वन ही हो सकता, because one of them is a like you can see एक, एक, एक हमारा ऑड है एक इवन है, तो ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। अब अपन अगर n इक्वल्स टू टू रख के देखते हैं, ठीक है, एक बार ट्राई करते हैं, तो आप देख रहे हो ए की जो वैल्यू आएगी two times of two, four plus thirteen होता है आई थिंक सेवनटीन, ठीक है, और b जो होएगा हमारा it is equal to n plus seven, मतलब two plus seven is equal to nine. इनके बीच में भी आप देख रहे हो एचसीएफ कितना आ रहा है, वन आ रहा है। हम ज्यादा नहीं सोचेंगे, हम सीधे ऑप्शन नंबर बी देके आगे बढ़ जाएंगे, फालतू में दिमाग खराब नहीं करेंगे, ठीक है। जल्दी से देखो अगला क्वेश्चन, यार ये वाला क्वेश्चन जरूर से जरूर कर लेना, ठीक है, सिंपल है, पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं, जरूर कर लेना बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हम आगे बढ़ेंगे, आप, आप ट्राई करना ये वाला, ठीक है। अ, इसमें है कि what will be the least possible number of planks if three pieces of timber 42 meter, 49 meter and 63 meter long have to be divided into planks of same length. अच्छा क्वेश्चन है, सुनो, क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है कि आपको 42 वाला जो लेंथ है उसको भी किसी एक लेंथ में डिवाइड करना है, मतलब छोटे-छोटे लेंथ्स में डिवाइड करना है, 49 वाले के साथ भी सेम काम करना है और 63 वाले के साथ भी सेम काम करना है, ठीक है। ट्राई करेंगे करने की, कोई दिक्कत नहीं है।
आप देख रहे हो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, what will be the least possible number of planks. अगर नंबर ऑफ प्लैंक्स की बात कर रहे हैं, लीस्ट पॉसिबल नंबर, हम जब लीस्ट की बात पढ़ते हैं ना तो बच्चे कई बार सोच लेते हैं कि सर लीस्ट का मतलब है कि हमें एलसीएम निकालना है। जैसे यहाँ पे देखो मोस्ट ऑफ द बच्चे पता है क्या करके आते, इसका एचसीएफ निकालते और आंसर क्या देते, sir seven is the HCF, C is the answer, जबकि गलत आंसर है। हाँ एचसीएफ सेवन है, पक्की बात है, सॉरी आपका एचसीएफ जो है वो आपका सेवन है, कोई डाउट नहीं है। बट अब आप देखो नंबर ऑफ प्लैंक्स कितने होंगे, तो इस वाले से कितने नंबर ऑफ प्लैंक बना पाओगे आप, 42 अपॉन सेवन। इस वाले से आप नंबर ऑफ प्लैंक्स बना पाओगे पता है कितने, सिक्स। इस वाले से 49 अपॉन सेवन, सेवन। इस वाले से 63 अपॉन सेवन, नाइन। ये नंबर ऑफ प्लैंक्स बनेंगे आपके, ठीक है। तो बस आप ये कैलकुलेट कर लेना, काफी सिंपल है वो, जो कि ऑब्वियसली नाइन प्लस सेवन सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस सिक्स ट्वेंटी टू प्लैंक्स होंगे, जो कि ऑप्शन नंबर डी होएगा, नन ऑफ दीज, ठीक है। तो प्लीज क्वेश्चन को बहुत अच्छे से रीड करो और समझो। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बिल्कुल ट्रू है ये, क्योंकि पता है कि टर्मिनेटिंग डेसिमल है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, नो डाउट्स इन दैट, ठीक है। बिल्कुल हम कह सकते हैं कि टर्मिनेटिंग डेसिमल है तो कोई डाउट ही नहीं है। Next question everybody, polynomials quickly, बहुत सिंपल क्वेश्चन पॉलिनोमियल्स आने वाला है, ट्रस्ट मी। दो चीजों का यूज करना है, थोड़ा ब्रेन और थोड़ा क्वेश्चन को दिमाग लगाना है। बच्चों बहुत अच्छा पेपर ये बना हुआ है, पूरे सेशन को आप देखो, मैं तो कहता हूं अपने दोस्तों को भी आप शेयर करो, क्योंकि ना सिर्फ हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कर रहे हैं बल्कि हम उनको डिस्कस भी कर रहे हैं, ठीक है। तो कोशिश करो कि अपने दोस्तों, भाइयों, बहनों, जो भी आपके बच-, मतलब दोस्त वोस्त टेंथ में हो, उनको बताओ, ठीक है। If alpha and beta are the zeros of the polynomial such that alpha plus 1 multiplied by beta plus 1 is equal to 0, then what is the value of c? बहुत बेसिक क्वेश्चन है। पहले ना एक काम करो, पहले आप थोड़ा f of x को तरीके से लिख लो। अभी क्यों तरीके से नहीं है मैं बताता हूं, ये क्या हो रहा है, चलो छोड़ो। F of x अभी इसलिए तरीके से नहीं क्योंकि देखो ध्यान से, x square minus of p times of x और अब माइनस p बच जाएगा वहां पे माइनस सी। थोड़ा इसको और तरीके से देखोगे तो ये कुछ क्वाड्रेटिक अगर हमें इसे बनाना है तो x square minus of p times of x और आप माइनस कॉमन लोगे तो यहाँ p प्लस सी, तो आप देख रहे हो अब हमारा थोड़ा एक्चुअली में ये a x square plus b x plus c जैसा दिख रहा है। आपने पहले ही सॉल्व कर दिया होता तो प्रॉब्लम होती, क्योंकि p जो है वो आपका कांस्टेंट है, ठीक है, और किसी भी क्वाड्रेटिक का जनरल फॉर्म होता है a x square plus b x plus c, ठीक है, वहां पे तो हमें उस तरह से तो प्रेजेंट करना ही पड़ेगा पहले तो। आप समझ लेते हैं, इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं, थोड़ा सॉल्व करेंगे तो मिलेगा alpha beta plus alpha plus beta plus one that is equal to zero. Expand कर दिया, यहां से आप अल्फा बीटा निकाल सकते हो, that is equal to c upon a. C क्या है, minus of p plus c, और ए तो हमारा वन है, तो minus of p plus c. बहुत बेसिक सवाल है। अल्फा प्लस बीटा कितना होता है, minus of b upon a. Minus b मतलब माइनस ऑफ माइनस पी, यहाँ पे बी जो है ना माइनस पी हमारा, तो हो जाएगा plus p, minus of minus p और plus one equals to zero. देखते हैं, पता नहीं, देखते हैं क्या होने वाला है, ठीक है। अब थोड़ी समझदारी दिखाओ, ये minus p plus no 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 minus p और माइनस माइनस दोनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा तो माइनस सी वहां पे आएगा, ठीक है। चलो समझ लेते हैं, minus p minus c plus p plus one equals to zero. देखो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन इसीलिए बना है ताकि आप पी और पी को कैंसिल कर सको, ताकि आपको minus c is equal to minus one मिल सके, ताकि आप सी की वैल्यू को वन निकाल सको, इसीलिए क्वेश्चन बना हुआ है, ठीक है। इसीलिए क्वेश्चन में ये कंडीशन दी हुई है। तो कंडीशन को अगर तरीके से यूज करोगे, ये आपने सही काम कर दिया, ये आपने सही काम कर दिया, आपको करेक्ट आंसर आने से सिर्फ एक ही चीज रोक सकती है और वो है कोई नहीं, ठीक है। चलो लेट्स गो फॉर इट, ठीक है। अगला क्वेश्चन ट्राई करते हैं, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, मैं नहीं ट्राई कर रहा, ये आप कर लेना, हम लोगों ने कई बार ये क्वेश्चन प्रैक्टिस करे हुए हैं, ठीक है। मैं सिर्फ कुछ क्वेश्चंस करूंगा जो कि मुझे मोस्ट इंपॉर्टेंट लगेंगे, ठीक है। Alpha and beta are the zero to the polynomial, बहुत बेसिक सवाल है, बस आप इसमें एक चीज याद रखना, जब आप इसका एलसीएम लोगे ना बच्चों, तो यहाँ पे आएगा alpha square plus beta square upon alpha beta. बस आपको दो चीजें यहाँ पे ध्यान रखना है, कोई भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होगा तो आपको सिर्फ दो चीजें पता होंगी, अल्फा प्लस बीटा आपको पता होगा माइनस बी बाई ए, और अल्फा बीटा आपको पता होगा, ये आपको पता होगा, ये आपको पता होगा। इसमें भी आपको चीजें पता है, आप याद करो a square plus b square को अगर आप थोड़ा सा आइडेंटिटी के फॉर्म में लिखते थे तो क्या लिखते थे, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus what, two alpha beta, और फिर नीचे अल्फा बीटा है ही। अब हमें अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू भी पता है, अब हमें अल्फा बीटा की वैल्यू भी पता है, और अल्फा बीटा तो बस पुट करो और थोड़ा गलत मत करना क्वेश्चन करने में, ठीक है। चलो एवरीबॉडी विल गो टू, ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बहुत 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 बेसिक क्वेश्चन है, और सबसे ज्यादा बच्चे गलतियां यहीं पे करते हैं। वो क्या करते हैं कि वो एक्स एक्सिस जहां जहां पे कट कर रहा है ना उसको ना देखो, आपको पता है आपका पॉलिनोमियल दिया हुआ है y is equal to p of x, मतलब, मतलब सुनो मेरी बात सुनो, देखो मतलब वो x की वैल्यूज, मतलब सुनो जीरो कब होगा, कब जीरो होगा, ये जीरोस कहां मिलेंगे हमें, जब हमारा पॉलिनोमियल जीरो होगा।
जब हमारा पॉलिनोमियल जीरो होगा मतलब हमारा y इक्वल्स टू जीरो होना चाहिए, क्योंकि वो हमारे पॉलिनोमियल के इक्वल्स टू है, ठीक है। अब y इक्वल्स टू जीरो आपको ग्राफ में कितनी जगह दिख रहे हैं? Y इक्वल्स टू जीरो सिर्फ हमारा x एक्सिस में होता है, ओनली ऑन x एक्सिस। तो सिर्फ एक ही जीरो है, सिर्फ एक ही वो पॉइंट है जहां पे हमारा y इक्वल्स टू जीरो आ रहा है, बाकी हर जगह कुछ ना कुछ y की वैल्यू है, वहां पे x जीरो है। नहीं नहीं, हमें y जीरो चाहिए, दैट्स इट, ठीक है, ओनली वन। ओके चलो, ये काफी सिंपल है। क्यों सिंपल है? अरे सेम रिजल्ट यार, मतलब वही देखो ना, आप वही वही पिछला वाला रिजल्ट यूज कर रहे हो। एलसीएम लोगे तो ऊपर आ जाएगा alpha square plus beta square, नीचे कुछ ज्यादा नहीं आया, बस अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर आ गया, कुछ नहीं। इसको आप अपने आपको पता है, देखो एक आइडेंटिटी आप याद रखो बच्चों, a square plus b square plus two a b is equal to a plus b का होल स्क्वायर। अगर आपको a square plus b square निकालना है ना, तो a प्लस बी का जो होल स्क्वायर है इधर साइड आप लेके माइनस टू ए बी को ले आओ, तो alpha square plus beta square का मतलब है अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, और नीचे आपके पास क्या अल्फा बीटा का स्क्वायर है ही। हाँ, alpha square plus alpha square multiplied by beta square लिख सकते हैं। आपको अल्फा प्लस बीटा पता है, हाँ, minus of b by a. आपको अल्फा बीटा पता है, हाँ, सी बाई ए। बस थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा, उसको थोड़ा देख लेना है, मतलब सब कुछ थोड़ी ना मैं कर दूंगा तुम्हारे लिए <laughs> ठीक है चलो इक्वेशंस पे आते हैं। पहला क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two. दो इक्वेशंस मिलेंगे, आराम से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। एग्जाम्पल देखना है तो पता है ए वन हमारा टू है, ए टू हमारा ए प्लस बी है। याद रखना एक्स के अलावा जो कुछ बचेगा सब आपका ए टू है, याद रखना, ठीक है। तो two upon a plus b will be equals to three upon two a minus b will be equals to, हाँ सेवन अपॉन ट्वेंटी वन कर दो, जरूरत नहीं है ज्यादा दिमाग, मतलब अगर इधर इधर सेवन को इधर लाओगे तो माइनस सेवन होगा, ट्वेंटी वन को इधर लाओगे तो माइनस ट्वेंटी वन, तो minus seven upon minus twenty one लिखना पड़ता, ऐसे लिख दो सेवन अपॉन ट्वेंटी वन, इसको लिख दो वन अपॉन थ्री, कुछ नहीं, एक बार इसको कंपेयर कर दो वन अपॉन थ्री से, तो करके देख लो, two upon a plus b is equal to one upon three, cross multiply करना, पहली इक्वेशन मिल जाएगी ए प्लस बी के फॉर्म में, ए और बी के फॉर्म में। दूसरी बार क्या करना, थ्री और वन को इक्वेट कर, मतलब इस वाले को इक्वेट कर देना, तो पता चला three upon two a minus b is equal to one upon three, फिर से इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना, एक और इक्वेशन मिल जाएगी। दोनों इक्वेशंस को सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, या तो एक काम करो डायरेक्ट वैल्यू पुटिंग से निकाल लेना। देखो मैं बताता हूँ, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो मिलेगा six is equal to a plus b. देखो कहाँ कहाँ पे ए प्लस बी की वैल्यू सिक्स आ रही है, एक तो यहाँ पे ए प्लस बी की वैल्यू सिक्स आ रही है, एक तो यहाँ पे आ रही है और यहाँ पे नहीं आ रही, तो ऑप्शन नंबर सी तो सीधे हट गया।
यहाँ पे देखो कि अगर आप 9 कर दो, 9 is equal to 2 times of a minus b. देखते हैं कहाँ पे 2 times of a minus b 9 आ रहा है। आप देख रहे हो कि sir 2 times of a minus b सिर्फ यहाँ पे 9 आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे अगर हम 2 times of a minus b करेंगे तो वो आएगा कुछ माइनस थ्री, जो कि गलत है। तो यस, ऑप्शन नंबर बी खत्म, मतलब ऑप्शन सॉल्विंग भी कर सकते हो, ठीक है, याद रखो। सिमिलर क्वेश्चन है, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन कभी भी दिया हो, हमेशा a one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two, कोई भी लेकर सॉल्व कर दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखो आपको पता है कि मान लो आपका, लाइक मैं तो इसको डायरेक्टली सॉल्व कर सकता हूँ, टू अपॉन के माइनस वन, ये क्या हो रहा है, हम्म ठीक है, तो आप फर्दर इसको सॉल्व कर सकते हो। अब मैं बताऊंगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी ना, two upon k plus one, sorry k minus one is equal to three upon k plus two, और ये काफी आराम से आप सॉल्व कर सकते हो। दोनों को इक्वेट कर दो, two k plus two is equal to three k minus three. अगर मैं यहाँ से के की वैल्यू निकालूंगा तो डायरेक्टली 5 आ रही है, पता नहीं मैंने कुछ गलत तो, ओ यहाँ पे 4 आना चाहिए, 7 आएगी आई थिंक, ठीक है, निकाल लेना, बहुत सिंपल है ये, आराम से कर सकते हो आप, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो मैं आपको एक चीज बताऊं क्या, क्वेश्चन बहुत सिंपल है, पता है क्यों? पैरेलल चाहिए आपको, ठीक है, मतलब a one upon A two should be equals to B one upon B two but not equals to C one upon C two, ठीक है। मतलब ध्यान से देखो, मतलब आप एक काम करो, A one upon A two निकालो three upon six, B one upon B two निकालो minus one upon minus two, sign का ख्याल रखना please, C one upon C two minus five upon minus P. आपको पता है कि ये दोनों तो बराबर होते हैं, जो कि बराबर हैं भी, ये दोनों बराबर नहीं होने चाहिए। साइन साइन कट करो, साइन साइन कट करो, मतलब one upon two should never be equals to five upon P. Cross multiply करो तो 1 times of P should never be equals to 5 times of 2, मतलब P should never be equals to 10, and that's the right answer. खत्म, टाटा बाय बाय, हो गया, ठीक है। Will go to the next sum. बहुत सिंपल है, सारी वैल्यूज हो सकती हैं, बस P को आप 10 मत रहने देना। ऑल रियल वैल्यूज भी नहीं होती बच्चों, जीरो नहीं हो सकता P, जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि जीरो हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि फिर वो इन्फिनिटी वगैरह नहीं, जीरो हो सकता है, वैसे हो सकता है जीरो यार, क्योंकि वो तो हम बस एक रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं ना, ऑब्वियसली हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, वो भी हो सकता है, ठीक है। चलो कोऑर्डिनेट पे आते हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है यार, इक्विडिस्टेंट की बात कर रहा है। अच्छा यहाँ पे मैंने कई सारे बच्चों को एक डाउट लाते देखा है, वो बोलते हैं सर इक्विडिस्टेंट है तो मिड पॉइंट फॉर्मूला लगा देते हैं। क्यों भाई?
क्या यहाँ पे कहीं पे भी दिया है कि आपको मिड पॉइंट फॉर्मूला लगाना है? कहीं पे भी दिया है तो बताओ आप, कहीं पे भी नहीं दिया हुआ है, राइट। तो मिड पॉइंट फॉर्मूला क्यों लगाओगे, पहली चीज तो ये। अब दूसरी चीज समझो कि आपको ये पता है कि सर एक पॉइंट है आपके पास टू कॉमा वन, ठीक है, एक पॉइंट है आपके पास वन कॉमा माइनस टू, एक कोई पॉइंट है कहीं दूर पे, let's say x comma y पे, ठीक है, वो इन दोनों पॉइंट से इक्विडिस्टेंट है, ठीक है, मतलब जो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस है वही इन दोनों पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस है। एक डिस्टेंस फॉर्मूला यहाँ पे लगेगा under root of x minus two, sorry x minus two का whole square plus y minus one का होल स्क्वायर। एक डिस्टेंस फॉर्मूला यहाँ पे लगेगा x माइनस वन का whole square plus y plus two का होल स्क्वायर, क्योंकि y minus of minus two becomes plus two. बस आपको पता है ये दोनों डिस्टेंस बराबर है, तो बराबर है तो इनको इक्वेट करके आपको पता है स्क्वायर रूट से सारी चीजें थोड़ी ना दिक्कत हो जाएगी स्क्वायर रूट में, हटा दो स्क्वायर, दोनों साइड स्क्वायर कर दो, ठीक है, और एक्सपैंड कर दो इसको, ठीक है। तो x माइनस टू का जब आप होल स्क्वायर करोगे प्लस y माइनस वन का जब आप होल स्क्वायर करोगे, यहाँ पे आ जाएगा x माइनस वन का whole square plus y plus two का होल स्क्वायर। कुछ नहीं, ब्रैकेट्स को ओपन कर दो, अपने आप आपके x स्क्वायर वाई स्क्वायर सब कैंसिल हो जाएंगे और चीजें आपकी सिंपल हो जाएंगी, ठीक है। Let's go to the next question. I think काफी सिंपल है, आप उसको सॉल्व कर लेना, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर उड़ जाएगा, टेंशन ना, थोड़ा उसको ओपन कर लेना ब्रैकेट को, बहुत ईजी है। आइडेंटिटी लगाना है, a plus b whole square a minus b whole square का बहुत बेसिक है, गलत मत करना प्लीज, ठीक है, कैलकुलेशन एरर मत करना, ठीक है। Will go to the next sum. The centre of the circle is this, if the circle passes through the point this and diameter, center दिया हुआ है, डायामीटर दिया है तो रेडियस पता है, रेडियस कितना हो जाएगा, डायामीटर का हाफ, मतलब फाइव रूट ओवर टू। आपको सेंटर के कोऑर्डिनेट्स पता है two a comma a minus seven, और आपको एक पॉइंट पता है जो सर्कल पे लाई कर रहा है वन कॉमा माइनस नाइन। आप पता है क्या करो, सीधा डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दो, सीधा डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दो। अ, उसके बिना भी कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, ठीक है। तो सीधा डिस्टेंस फॉर्मूला लगाओगे तो अंडर रूट ऑफ क्या मिलेगा, टू ए माइनस वन का होल स्क्वायर और a minus seven minus of minus nine becomes, अच्छा एक बात यहां ध्यान रखना, जब आप ए माइनस सेवन करोगे फिर आप माइनस करोगे माइनस नाइन को तो माइनस नाइन बिकम्स पॉजिटिव, तो a minus seven plus nine हो जाएगा। यहां पे हम गलतियां करते हैं, प्लीज गलतियां ना करो, ठीक है। और ये हो जाएगा आपका ए प्लस टू, तो ये हो जाएगा बच्चों क्या, ए प्लस टू का होल स्क्वायर। बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है। और ये आपका ना उस रेडियस के, रेडियस के बराबर होगा। रेडियस कितना है, फाइव रूट ओवर टू।
दोनों साइड रूट दिख रहे हैं, स्क्वायर मार दो, सीधे स्क्वायर मार दो, कोई टेंशन की बात नहीं है। सीधा स्क्वायर मार दिया तो यहाँ बचेगा टू ए माइनस वन का होल स्क्वायर, यहाँ बचेगा ए प्लस टू का होल स्क्वायर, इधर स्क्वायर मारा तो ट्वेंटी फाइव टाइम्स ऑफ टू, ठीक है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, रूट टू का हो गया टू। अब सुनो ध्यान से, इसका ब्रैकेट ओपन कर सकते हैं, करें क्या? हाँ कर सकते हैं, करके देखते हैं एक बारी, ठीक है, देखते हैं शायद कोई बढ़िया आंसर मिल जाए या ना मिले तो फिर देखा जाएगा। मैं कहता हूं मत करो। अच्छा नहीं करेंगे तो क्या होगा? आ, एक काम करते हैं, ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं, फिर अपन वैल्यूज पुट कर लेंगे, है ना। ब्रैकेट ओपन करते हैं, फिर अपन एक बार वैल्यूज पुट कर लेंगे, ठीक है। तो थोड़ा देखते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा बच्चों four A square minus four A plus one plus A square plus four A, ठीक है, ओ कट गया, क्या बात है, और प्लस फोर, ठीक है, that is equal to twenty five times of two कितना हंड्रेड, नहीं fifty fifty fifty, sorry sorry sorry. देखो ये आपका फोर ए फोर ए गया, फोर ए फोर ए गया, four A square plus A square becomes five A square, ठीक है, फिफ्टी माइनस फाइव हो गया फोर्टी फाइव, सीधे कैंसिल करोगे भाई साहब तो ए स्क्वायर की डायरेक्ट वैल्यू मिल रही है नाइन, तो क्यों दिमाग खराब करेंगे, सीधा डी करेक्ट मारेंगे। अच्छा एक और चीज है, कई बार ना बच्चे देखते हैं कि ए स्क्वायर की वैल्यू नाइन आ रही है और डायरेक्ट नाइन को पुट, पुट करके चले आते हैं। गलत भाई, ऐसा मत करना, ठीक है। आपका आंसर आ गया है तो प्लीज थोड़ा सा एक बार चेक कर लेना कि जो आंसर पूछा गया है क्या आपने वही आंसर निकाला है, ए का वैल्यू पूछा है क्या आपने ए का वैल्यू निकाला है, प्लीज, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, डी सही है, निकाल लेना। अच्छा प्लस माइनस, कई कई बार ना बच्चे माइनस को निग्लेक्ट कर देते हैं। नहीं भाई, माइनस को निग्लेक्ट नहीं करना, आप कोऑर्डिनेट्स में काम कर रहे हो, कोऑर्डिनेट्स में कभी कोऑर्डिनेट्स पॉजिटिव होते हैं, कभी नेगेटिव होते हैं, है ना। यहाँ हम एज की बात नहीं कर रहे कि नेगेटिव नहीं हो सकता, Deenbandhu sir की एज माइनस फिफ्टी नहीं हो सकती, हाँ वो नहीं हो सकती, वो एज है, ठीक है, ये एज नहीं है, ठीक है। चलो नेक्स्ट वन, आ, बहुत सिंपल है, आप ट्राई कर लेना। एम और एन का फॉर्मूला लगेगा, रेशियो आपको निकालना है। बहुत अच्छा रेशियो दिया हुआ है, अरे यार एक, एक बेसिक क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, मैं नहीं कर रहा इसको। ट्रायंगल्स पे आते हैं, काफी बढ़िया ट्रायंगल का क्वेश्चन है ये <laughs> इसको ट्राई करते हैं। अच्छा पिछला वाला क्वेश्चन आप ट्राई जरूर कर लेना, है ना, इसको आप अच्छे से कर लेना क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन आएगा, पक्की बात है आपके पेपर में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ट्रायंगल शुरू करते हैं। यार मैं एक बार चेक कर लूं कि ये रिकॉर्डिंग हमारी चल रही है कि नहीं, क्योंकि क्या पता मैं सेशन रिकॉर्ड करता रहूं और, और हमारा सब नहीं नहीं चल रही है <laughs> चलो बढ़िया, ठीक है बच्चों, ये इंपॉर्टेंट सेशन है, इसलिए आप प्लीज इसे कहीं भी से किसी भी एंगल से इसको आप मिस मत करना, ठीक है। In the right triangle ABC, right angled at B, P and Q are on the sides AB and AC respectively. Okay, okay, right angle at B है, ठीक है, देखते हैं, ट्राई करते हैं, शायद बन जाए।
ठीक है, तो ये हो गया बच्चों ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी। ए बी और ए सी पे दो पॉइंट्स हैं पी और क्यू, एक पॉइंट ए बी पे है, ठीक है, और एक पॉइंट ए सी पे है, है ना। आ, देखते हैं, मेरे को नहीं पता इसमें क्या करना है, I am not too sure about it, but check करते हैं। राइट एंगल्ड है और P and Q are the points on the sides A B and A C respectively, ठीक है। और हमें कुछ दिया नहीं यार कि वो पॉइंट्स हमारे मिड पॉइंट्स हैं या क्या है या कैसा है, कुछ भी नहीं दिया हुआ है, ठीक है। समझते हैं, कोशिश करते हैं। बोल रहा है A Q square plus C P square, okay, A Q square plus C P square blah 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 blah. O O O O O O O, हाँ मुझे थोड़ी सी तो क्लैरिटी आ रही है कि हम क्या कर सकते हैं। हम्म, पता नहीं शायद वो सही भी है या नहीं, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि ए क्यू स्क्वायर की बात कर रहा है। ए क्यू स्क्वायर मतलब कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ तो चीज हो रही है, और हमें पता है कि हम यहाँ पे पाइथागोरस के अलावा तो कुछ लगा नहीं सकते, है ना। पाइथागोरस के अलावा तो कुछ भी लगाना इम्पॉसिबल है। तो क्या कर सकते हैं फिर, तो हम देखते हैं पाइथागोरस नहीं लगेगा तो क्या लगेगा, देखते हैं। मतलब पहले पाइथागोरस लगा के देखते हैं। हमें पता है कि सर जो ए सी स्क्वायर है ना वो आपका बराबर होगा ए बी स्क्वायर के प्लस बी सी स्क्वायर के। हाँ, इतना तो हमें बेसिक आइडिया है क्योंकि राइट एंगल एट बी है। अच्छा, अगर हम ये ड्रॉ करते हैं, अच्छा क्यू कहाँ पे है, क्यू ए सी पे है क्या? राइट एंगल, अगर क्यू हमारा बी सी पे होता ना तो बहुत सारा काम बन गया होता, बट ऐसा है नहीं। ठीक है, ट्राई करते हैं, देखते हैं शायद कुछ ना कुछ तो निकल के आएगा, या इसको बाद में ट्राई करते हैं थोड़ी देर बाद। रुको, अभी फर्स्ट गो में मत करना, ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो छोड़ देना। तुम पता है यार 20 में से 16 क्वेश्चन करने हैं, तो क्यों फालतू में ऐसी झंझटें पालोगे कि नहीं हमको सर करना है, सर हमारे ईगो में आ गया है, पेपर करने जा रहे हो भाई, ईगो वीगो पे लेने बाद में कर लेंगे, देखेंगे कैसे करते हैं इसको। मेरे ख्याल से शायद क्यू पॉइंट ना बीसी पे होना चाहिए, पता नहीं, शायद मेरे को ऐसा लगता है, तो कैलकुलेट कुछ प्रिंटिंग एरर भी हो सकता है, लेकिन मैं चेक करूंगा एक बारी, हो सकता है कि डायरेक्ट आंसर भी आ जाए। ठीक है, इसको देखते हैं, ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है। इक्विलैटरल ट्रायंगल में कभी भी आप कोई भी बात करते हो, आप बस एक बात ध्यान रखनी है कि चलो आप एक काम करो, इक्विलैटरल ट्रायंगल में सारे साइड्स इक्वल होते हैं। अगर ये ए है, ये ए है, तो ये भी ए होगा। अगर आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे, ठीक है, तो ये लेंथ हो जाएगी ए बाई टू, ये लेंथ हो जाएगी ए बाई टू। बहुत बेसिक चीज है, मान लो आप इसको ए बोल दो, इसको डी बोल दो, इसको बी बोल दो, इसको सी बोल दो। आपको बहुत अच्छे से पता है, यहाँ पे आप पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हो। इसकी लेंथ को आप एक्स बोल दो, एडी के लेंथ को, तो पता चला ए स्क्वायर is equal to x square plus a by two का होल स्क्वायर, ठीक है। मतलब आप ऐसे लिख लो x square plus a by two का whole square is equal to a square. थोड़ा सॉल्व कर लो, a square plus sorry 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 x square, अरे ये क्यों नहीं चल रहा, अच्छा अच्छा हाईलाइटर चलने लगा था, सॉरी। तो पता चला x square plus a square by four is equal to a square, ठीक है। तो x square is equal to three a square upon four. अगर आप एक्स की वैल्यू निकालोगे तो आप स्क्वायर रूट कर सकते हो, three a square upon four का आंसर आएगा root three by two a, root three by two a, square तो चला गया। आप देख रहे हो कि x is equal to root three by two times of क्या, a एक्स स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे हर जगह ए डी स्क्वायर की बात कर रहा है, हर जगह ए डी स्क्वायर की बात कर रहा है, मतलब x square will be equal to three by four a square. X क्या है हमारा, A D square is equal to three by four times of a क्या है हमारा, ए हमारा ए बी के बराबर है भाई, ए बी के बराबर है। तो हम क्या करेंगे, फोर को ऊपर लिखेंगे, four A D square is equal to three A B square, है ना, a square is equal to A B square. कर लेना यार, बहुत बेसिक है, ठीक है। चलो चलते हैं तो फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये मेरा पेन कहाँ गया, ये रहा। चलो इसको ट्राई कर लेना, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, सिमिलैरिटी पे क्वेश्चन है, पेरीमीटर पूछा हुआ है, आपके बोर्ड्स में आया हुआ प्रॉब्लम है, और आपको पता है कि देखो दो रूल्स है, आप इसको कर सकते हो, या तो आप करस्पॉन्डिंग साइड्स निकाल लो with the help of ratios, आपको पता है, या तो आप एक काम कर सकते हो, rather than going for the corresponding sides आप डायरेक्ट पेरीमीटर का फॉर्मूला लगा सकते हो, मतलब पेरीमीटर का रेशियो, जो साइड्स का रेशियो होगा वही पेरीमीटर्स का भी रेशियो होगा। चलो एक काम करते हैं, ट्रायंगल एबीसी का पेरीमीटर निकालो, कितना होगा, 2.5 प्लस 3.5 होता है 6 प्लस 4 होता है 10, ठीक है। ये है पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल एबीसी, ठीक है। जो डीएफ है वो किसके करस्पॉन्डिंग होगा, ध्यान से देखो, DF will be corresponding to AC, ठीक है। तो मतलब perimeter of triangle ABC, perimeter of triangle ABC upon perimeter of triangle DEF will be equals to what? देखो डीएफ के करस्पॉन्डिंग एसी है तो हम यहाँ पे एसी अपॉन डीएफ लिखेंगे, सिंपल है। एबीसी का पता है 10, डीईएफ का हमें नहीं पता, एसी की लेंथ हमें पता है कितनी 2.5, डीएफ की लेंथ हमें पता है 7.5, ये होता है one is to three. Direct answer thirty निकाल सकते हो बिना किसी डाउट के, कर लेना दोबारा, ठीक है। तो दोनों तरीके, आपको जो तरीका लगाना है वो लगा लेना। ओके, कोऑर्डिनेट से क्वेश्चन है, दोबारा कर लेना, प्लीज रिमाइंड, ये वाला क्वेश्चन आपको करना ही करना है, ठीक है। आ, क्या बोला हुआ है, एडी अपॉन डीई निकालना है, अच्छा यार वही होगा। देखो चलो इसको मैं अलग कलर से कर देता हूँ, मतलब इसमें ना ये 10 सेकंड वाले सवाल है भाई। देखो आप ना ये 2 पता है आपको, तो ये लेंथ हो जाएगी 6। आप देखो कि A B upon B C का रेशियो क्या है, वन इज टू थ्री है। वही सेम रेशियो किसका होगा, A P is to P F का। क्यों? क्योंकि भाई लाइंस पैरेलल है, ऑब्वियस सी बात है। जब ये वाली लाइन भी पैरेलल है तो सेम रेशियो हमारा A D upon D E का भी होगा वन इज टू थ्री, बिना किसी डाउट के। इसमें टाइम वेस्ट मत करना। कई बार बच्चे वन इज टू फोर करके आते हैं, क्यों? क्योंकि वो सोचते हैं कि इसकी लेंथ 8 दे के रखी ना भाई, टोटल लेंथ 8 दी है। दो बार थेल्स थ्योरम लगा रहा है, एक बार लगा रहा है उस वाले ट्रायंगल में थेल्स थ्योरम, ठीक है, एक बार लगा रहा है इस वाले ट्रायंगल में थेल्स थ्योरम। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये हो जाएगा, पता है ना टोटल लेंथ 8 है, टोटल लेंथ जरूर देख लेना ताकि पता रहे कि भाई ये लेंथ 2 है, ये लेंथ 6 है, इसलिए रेशियो वन इज टू थ्री है। तो वही सेम रेशियो यहाँ पे भी वन इज टू थ्री आएगा, जो यहाँ पे होगा वही यहाँ पे भी होगा। क्यों? क्योंकि थेल्स थ्योरम लग रहा है, बेसिक सी चीज है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन एवरीबॉडी, जल्दी जल्दी करेंगे बच्चों। ट्रिग्नोमेट्री तो मतलब टेंशन ही ना लो भाई, बहुत गंदा क्वेश्चन है। आप सोचो इसमें क्या करने को बोला है, बताता हूं आपको। एक तरीका तो ये है कि आप एम स्क्वायर और एन स्क्वायर को कर दो और फिर सब्ट्रैक्ट कर दो, एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका मत लगाओ, सिंपल तरीका है वही लगाओ, ठीक है। एक बार एम स्क्वायर कर दिया, M square minus N square अगर आप करने की कोशिश करोगे तो डायरेक्टली आप क्या कर सकते हो, आप डायरेक्टली लिखो, ठीक है, फालतू में टेंशन मत लेना। टैन स्क्वायर थीटा, ओके ऐसे लिखते हैं, tan square theta plus sine square theta plus two times of tan theta sine theta. Minus करोगे जब आप, तो यहाँ पे आपका टैन स्क्वायर थीटा माइनस हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा भी माइनस हो जाएगा, लेकिन जो minus sine theta tan theta था वो अब हो जाएगा plus two times of tan theta sine theta. ये गए, ये गए, ये गए, ये गए, आपको मिल गया 4 टाइम्स ऑफ, क्योंकि 2 times of tan theta sine theta plus 2 times of 4 times of tan theta sine theta. एक चीज देखो जरा बच्चों, आप थोड़ा दिमाग लगाओ, ठीक है। ये 4 की बात कर रहा है और दो जगह m और n को मल्टीप्लाई करने की बात कर रहा है, करके देखते हैं एक बार। mn को मल्टीप्लाई करोगे तो tan थीटा वही a plus b a minus b लगेगा, जो कि हो जाएगा tan square theta minus sine square theta. आपको एक बात बताता हूँ, बहुत अच्छी सी बात। tan स्क्वायर थीटा को आप लिख सकते हो sine square theta upon cos square theta minus sine square theta. आप क्या करो, साइन स्क्वायर थीटा को कॉमन ले लो, 1 upon cos square theta will be sec square theta minus 1, जो कि होता है tan स्क्वायर थीटा। तो ये हो गया sine square theta multiplied by tan square theta.
तो अगर हमें सिर्फ sine theta multiplied by tan theta की वैल्यू निकालनी है तो स्क्वायर रूट को उधर ट्रांसफर कर दो, रूट ओवर एम एन, तो इसकी वैल्यू आ रही फोर रूट एम एन। कर लेना, बहुत बेसिक सवाल है बट अच्छा सवाल है, ठीक है। ठीक है, ऑप्शंस को ट्राई करना बहुत इंपॉर्टेंट है। सिमिलर क्वेश्चन है, दिमाग मत खराब करना। आपको पता है सीक थीटा की वैल्यू क्या होगी, पहली वाली इक्वेशन से निकालोगे तो एक्स अपॉन पी आएगी। टैन थीटा की वैल्यू दूसरी वाली इक्वेशन से क्या आएगी, वाई अपॉन क्यू। आपको पता है कि sec square theta minus tan square theta equals to one होता है। तो देखो ना, ऑप्शंस में कहीं पे भी सीक थीटा टैन थीटा का मेंशन है नहीं, तो उनको हटाना पड़ेगा। हटाने का तरीका क्या है, आइडेंटिटी, खत्म। ठीक है, sec square theta minus tan square theta equals to one, sec theta और टैन थीटा की वैल्यूज आप रख देना। ठीक है, चलो, ओ इससे मैंने गंदा क्वेश्चन नहीं देखा आज तक, पता है क्यों? आप सीधा एलसीएम ले लो भाई, यहाँ पे वन प्लस, सॉरी मैं, मैं बताता हूं, जब कभी भी ऐसा एलसीएम का केस आए ना, आप सीधा इसको ले जाके ऊपर रख दो, सीधा इसको ले जाके ऊपर रख दो। One minus cos theta plus one plus cos theta, नीचे a minus b a plus b, मतलब one square minus cos square theta, cos theta cos theta, one plus one two upon one square minus cos square theta हो जाता है साइन स्क्वायर थीटा। ये हो जाएगा two, one upon sine square theta is equal to cosec square theta, तो टू की वैल्यू के खत्म, आंसर डन। काफी बेसिक सवाल है, कर लेना। ठीक है, चलो अगले स्टेप पे चलते हैं। ये क्वेश्चन मैं नहीं दे रहा आपको, मैंने आपको ऑलरेडी इसको कई सारे सेशंस में करा के रखा हुआ है। ज्यादा आपको लग रहा है कि चीजें टफ हैं, आपको बस एक मैं ट्रिक बता देता हूँ। टैन थीटा को आप लिख सकते हो sine theta upon cos theta, that is equal to a upon b. Ratio से रेशियो निकालना है, आप डायरेक्टली साइन थीटा की वैल्यू ले लो ए, कॉस थीटा की वैल्यू ले लो b, directly put it in the equation, get the answer, खत्म। ठीक है, क्योंकि रेशियो से ही रेशियो निकालना है। ठीक है, तो काफी बेसिक है। यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे क्या करना है, अरे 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 अरे, बहुत अच्छा सवाल है। अच्छा सुन लेना ध्यान से एक बार, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है एक्स स्क्वायर और वाई। देखो एक चीज अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि सर एक चीज है जो बहुत कॉमन है, एक्स स्क्वायर, वाई स्क्वायर और आर स्क्वायर। हम्म सर कॉमन तो है, और क्या कॉमन है सर? तो एक काम करते हैं, पहले x square y square r square, पहले x square y square z square निकाल लो आप। अगर आप एक्स स्क्वायर निकालोगे तो आंसर आएगा r square sine square theta plus O multiplied by cos square phi. अगर आप वाई स्क्वायर निकालोगे तो r square sine square theta और प्लस साइन स्क्वायर फाई। एक मिनट, इन दोनों को जरा ऐड करो बच्चों, आप देखो यहाँ से ना आप r square sine square theta common ले सकते हो। पहले वाले में बचेगा कॉस स्क्वायर फाई, अगले वाले में बचेगा साइन स्क्वायर फाई, तो भाई ये तो वन हो गया। तो अगर आप देखोगे कि sir x square plus y square की वैल्यू पता है कितनी आ रही है, r square sine square theta आ रही है। एक बार जेड स्क्वायर की वैल्यू निकालते हैं। जेड स्क्वायर हमारा आ रहा है r square cos square theta. आप एक काम करो, इन दोनों को आप ऐड करो, तो x square plus y square plus z square, r square तो कॉमन हो जाएगा, दोनों में आर स्क्वायर आर स्क्वायर है। पहले वाले में बचेगा cos square theta plus sine square theta, मेरे भाई आर स्क्वायर और ये तो वन होता है, आंसर आ गया। तो x square plus y square plus z square equal to r square सबसे बेसिक तरीका था करने का। कॉमन देख लो ना, स्क्वायर तो करना है क्योंकि हर ऑप्शन में स्क्वायर करके रखा हुआ है, ठीक है। इस पे आते हैं। <laughs> अच्छा क्या बोला है, शेडेड कहाँ है? अच्छा ये वाला एरिया शेड, आहा हा, बहुत गंदा सवाल है। शेडेड निकालना है, कुछ करना ही नहीं है मेरे भाई, कुछ करना ही नहीं है, कुछ करना ही नहीं है। Area of square minus area of quadrant, square कितना हो जाएगा सेवन का, सॉरी स्क्वायर का एरिया क्या हो जाएगा सेवन का square minus area of quadrant pi r square by four, radius क्या है सेवन, तो पाई इंटू सेवन का स्क्वायर अपॉन फोर कर लेना आप तो हो जाएगा, ठीक है। मैं सब कुछ बता दूँगा तो फिर मजा नहीं आएगा ना बच्चों, ठीक है। चलो अगला वाला question, find the area of the largest circle that can be drawn inside a given rectangle of length A and breadth B. हाँ, A is greater than B बोल के रखा हुआ है, थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है, समझ लो। उसमें एक रेक्टेंगल दिया हुआ है जिसमें आपको बोला है ये ए है ये बी है। देखो अगर आपको एक लार्जेस्ट बनाना है सर्कल जो इसके अंदर हो, पहली बात तो ये है, और साइड्स को टच करे, मतलब अंदर क्या मैक्सिमम लेंथ या मैक्सिमम उसका रेडियस क्या हो सकता है। देखो एक तो कई लोग ऐसा बना सकते हैं कि सर एक सर्कल छोटा हो सकता है, फिर एक और बड़ा हो सकता है, फिर एक बहुत बड़ा हो सकता है जो उसकी साइड्स को टच करेगा। ये मैक्सिमम हो सकता है बच्चों, आपको बताता हूं, उसमें ना लार्जेस्ट सर्कल बोल रहा है, तो ये वाला जो सर्कल होगा ना वो लार्जेस्ट सर्कल होगा, इससे बड़ा सर्कल आप नहीं बना सकते, ठीक है। तो ध्यान से देखो उसका डायमीटर कितना होगा, उसका डायमीटर हो जाएगा diameter of the circle is equal to the breadth of the, simple सी बात है, ये हो गया अपना कितना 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 बी, तो radius will become B upon two, तो area will become pi r square means pi b square upon four, क्योंकि बी बाई फोर का बी बाई टू का स्क्वायर। बस कहाँ दिख रहा है आंसर, खत्म भैया, टाटा, ऑप्शन नंबर सी खत्म। बहुत बेसिक सवाल है ये, है ना, एक बार आप ट्राई करना, बनेगा क्यों नहीं बनेगा। सिमिलर क्वेश्चन कर लेना, मैं नहीं बता रहा, बस आपको एक बात बता दूँ बच्चों, ध्यान से सुन लो।
एरिया ऑफ इक्विलैटरल ट्रायंगल का फॉर्मूला जरूर याद रख लेना, which is root over three by four times of a square, where a is the side of the equilateral triangle. यहाँ पे ए क्या हो जाएगा, देखो अब आपको कैसे पता कि ये इक्विलैटरल ट्रायंगल है। देखो अगर ये वाला एंगल 60 डिग्री हो रहा है, आपको पता है ये दोनों साइड बराबर है, क्यों? क्योंकि दोनों रेडियस और रेडियस है, मतलब ये दोनों एंगल्स भी बराबर होंगे। तो ये एंगल x बोल दो, इसको x बोल दो, x plus x plus sixty one eighty, x की वैल्यू आपको फिर से 60 मिल जाएगी। तो इक्विलैटरल ट्रायंगल तो है, उसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बिल्कुल सिमिलर, बट इसमें थोड़ा सा ना टिपिकल क्वेश्चन है, मैं बताता हूं क्यों। पहली बात तो आपको ये पता है कि सर एक स्क्वायर है, ठीक है, स्क्वायर के अंदर एक सेमी सर्कल इंस्क्राइब्ड है। तो देखो पहले सीन कहां से स्टार्ट हुआ, एक स्क्वायर था, ठीक है, उसके अंदर एक सेमी सर्कल आया, ठीक है, सेमी सर्कल आया, ठीक है। अब सेमी सर्कल के अंदर आपने एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बना दिया, ठीक है। तो सेमी सर्कल आया, स्क्वायर का लेंथ ट्वेंटी रूट टू था, मतलब उसका रेडियस हो जाएगा टेन रूट टू। तो सेमी सर्कल का एरिया निकाल सकते हो बड़े आराम से, आपको अब रेडियस मिल चुका है, ठीक है। और आइसोसेलेस ट्रायंगल में आपको एक चीज अब समझनी पड़ेगी कि सर इसका एरिया कैसे निकाला जाए। बहुत इजी है, इसका आपको बेस पता है, अगर आप सिर्फ ट्रायंगल की बात करो उसका आपको बेस पता है ना बच्चों, हाँ कितना है, twenty root over two, the length of the square. और इसकी हाइट क्या है सर, वो भी ट्वेंटी रूट ओवर टू है, है ना, क्योंकि वो भी तो ये पूरी हाइट होगी ना, वो भी है ट्वेंटी रूट ओवर टू। तो एरिया तो बड़े आराम से half of base into height निकाल सकते हो। ये इसका सर्कल का, सेमी सर्कल का एरिया निकालना भी बहुत आसान है, ठीक है, बस सेमी सर्कल के एरिया से ट्रायंगल के एरिया को हटा देना, आंसर आ जाएगा, ठीक है। इजी है, काफी सिंपल है, एक बार आप जरूर ट्राई करना, थोड़ी कैलकुलेशन है बट कर सकते हो। बाहर वाला सेक्टर माइनस छोटा वाला सेक्टर, बड़ा वाला सेक्टर, मैं तो कहता हूं डायरेक्ट फॉर्मूला लगाना। कैसे डायरेक्ट फॉर्मूला, थीटा अपॉन, या फिर कह लो थीटा अपॉन 360 दोनों में कॉमन है, हाँ रेडियस का डिफरेंस है, पाई भी दोनों में कॉमन है, रेडियस का डिफरेंस है, मतलब 14 का स्क्वायर माइनस 7 का स्क्वायर। मैं तो कहता हूँ यहाँ पे भी थोड़ी ट्रिक लगा लेना। थीटा क्या है आपका, 30 upon three sixty multiplied by twenty two upon seven, fourteen minus seven, seven, fourteen plus seven, twenty one, ऐसे कर लेना, सिंपल है। ये कटा 3 टाइम्स 7 और यहाँ होता है 3 टाइम्स 120, ये होता है यहाँ पे 4, यहाँ पे कैंसिल हो, यहाँ आएगा 11, यहाँ आएगा 2, मल्टीप्लाई कर लेना, आंसर आ जाएगा। अब सब कुछ आपके ऊपर है, ठीक है। तो इजी है यार, मतलब मैं तो कहता हूँ इजी है। ये 7 तो कट गया, तो 77 अपॉन 2, मैं तो कहता हूँ डायरेक्ट आंसर निकाल दो यहाँ पे कुछ 38.5, हाँ सी है करेक्ट आई थिंक। कर लेना, सिंपल है यार, देख लेना शायद सी होगा, क्या बात है, चलो कर लेना, ठीक है। मैं नहीं कर रहा भाई। A letter is chosen at random from the letter of the word assassination, then the probability that the letter chosen is a vowel in the form of, ठीक है, from the letters of the word. देखो एक प्रॉब्लम है यहां पे, पता है, आप वर्ड से नहीं चूज कर रहे हो, आप from the letters of the word. तो इस वर्ड में आपने कितने लेटर्स यूज किए हैं पहले वो निकालो। आप वर्ड से नहीं चूज कर रहे हो कोई भी लेटर, आप चूज कर रहे हो from the letters of the word. Letters कौन कौन से यूज करें आपने इसमें? ए यूज किया है, एस यूज किया है, ए दोबारा आया है उसको नहीं लिखना है कि लेटर तो एक ही है ना वो। आई यूज किया है बिल्कुल, एन यूज किया है बिल्कुल, टी यूज किया है बिल्कुल, और ओ यूज किया है, ठीक है, समझ लो, इंपॉर्टेंट है। A letter is chosen from random from the letters of the word blah blah blah. The probability that the letter chosen is a vowel, ठीक है, तो A आपका यूज हुआ है, S यूज हुआ है, I यूज हुआ है, N यूज हुआ है, T यूज हुआ है, O यूज हुआ है। अब N दोबारा दोबारा है। आप इसमें वॉवेल्स देखो कितने यूज हुए हैं। वॉवेल्स आप देख रहे हो, O एक वॉवेल है, ठीक है, I एक वॉवेल है, ठीक है, और A E I O U तीन वॉवेल्स हैं आपके पास आउट ऑफ टोटल सिक्स। आपके पास तीन वॉवेल्स हैं आउट ऑफ टोटल सिक्स, ठीक है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज है सर, क्या ऐसे ही इस क्वेश्चन को करना है या फिर कोई डिफरेंस है? अब मैं बताता हूँ, कोई एक और चीज देखो यहाँ पे, टोटल वर्ड्स हमें देखो, टोटल लेटर्स कितने, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, थर्टीन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे वॉवेल्स कौन कौन से हैं। ए पहला वॉवेल, मैं उसको रेड मार्क कर लेता हूँ, ठीक है, पहला वॉवेल रेड मार्क कर लेते हैं, पहला वॉवेल, दूसरा वॉवेल, तीसरा वॉवेल, चौथा वॉवेल, पांचवा वॉवेल और छठा वॉवेल। आप देख रहे हो कि ये क्वेश्चन कुछ ऐसा पूछा गया है कि नंबर ऑफ वॉवेल्स, आप यहां पे देख रहे हो सर जी यहां पे तो सिक्स वॉवेल्स यूज हुए हैं, आउट ऑफ टोटल लेटर्स थर्टीन। ये वाले कॉन्सेप्ट को भुला दो क्योंकि क्वेश्चन ही ऐसा फ्रेम हुआ है। तो सिक्स अपॉन थर्टीन मतलब six upon two x plus one, मतलब thirteen is equal to two x plus one. एकदम निकाल लेना यार, एक्स की वैल्यू सिक्स आएगी, मतलब तुम ना इसमें दिमाग मत खराब करना फालतू में, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। मुझे लग रहा था थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट जब मैंने आंसर देखा ये वाला तो मुझे लगा ये तो बहुत ही गंदा है, छोड़ो चलो। The probability of getting a number between and which is divisible by one and the, prime numbers. भाई मेरी बात सुन लो, वो बिटवीन 1 टू 100 की बात कर रहा है, मतलब वो 100 और 1 को इंक्लूड नहीं कर रहा है। और मैं आपको बता दूं, इसको रट लो, 1 से लेके 100 तक जहां पे 25 प्राइम नंबर्स आते हैं इसके बीच में। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि 1 इंक्लूड नहीं हो रहा है, 100 इंक्लूड नहीं हो रहा है, तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ जो टोटल आउटकम्स है वो कितनी है, 98। फेवरेबल आउटकम्स कितनी है, 25। तो 25 अपॉन 98। अच्छा एक बात ध्यान रखना, क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है बिटवीन 1 टू 100, मतलब 1 और 100 को इंक्लूड अगर किया होता ना तो पता है कैसे बोलता, from 1 to 100 find the probability of getting a prime number. अब पता है ना यार, divisible by 1 and the number itself, तो प्राइम नंबर ही होता है, तो बोलता फ्रॉम 1 टू 100, ऐसा बोलता, बिटवीन 1 टू 100 नहीं बोलता। बिटवीन 1 टू 100 का मतलब होता है कि 1 और 100 इंक्लूडेड नहीं है। तो टोटल फेवरेबल आउटकम्स हो गए आपके पास 25। पता है प्राइम नंबर तो 2 से स्टार्ट होते हैं, हाँ, और, अ, 93 पे शायद नहीं, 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 91 नहीं, नहीं, 96, 95, 97, शायद 97 पे एंड होते हैं, पता नहीं, हाँ शायद, मतलब वही बात है, ठीक है। तो याद रखो सिंपल है, 29 टाइम्स ऑफ 3 शायद 97 होता है आई गेस, तो 97 पे भी एंड नहीं होते, शायद 89, नहीं, नहीं पता नहीं, चलो जहीं पे भी होता है, चेक कर लेना एक बार। तो आप देख रहे हो कि 1 से 100 तक, क्योंकि 1 और 100 तो प्राइम नंबर्स नहीं है, वो तो 1 is neither prime nor composite, 100 is a composite number, तो between them there are 25 prime numbers, तो वो सबके सब आ रहे हैं अपॉन टोटल आउटकम्स 98, नॉट 100, याद रखना, ठीक है। The probability of passing a test is 1 x by 24. The probability of not passing is oh ho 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 simple है, x upon 24 passing plus not passing x up, sorry 7 upon 7 upon 7 upon 8 is equal to कितना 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 1, x की वैल्यू 3 आ जाएगी, निकाल लेना, सिंपल है, ठीक है, 3 आएगी ना, हाँ 3 आएगी, कर लेना, ठीक है, इजी है, चलो <laughs> ठीक है, इजी है यार, चलो ये हमारे क्वेश्चंस खत्म हो गए, बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, प्लीज अपने दोस्तों तक भी आप इसको शेयर करो बच्चों, लाइक वाइक करो चाहे ना करो, बट आपको जिनको भी लगता है कि जिसके लिए भी ये सेशन यूजफुल हो सकता है, आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, आपके दोस्त हो सकते हैं, भाई हो सकते हैं, बहन हो सकते हैं, फॉरवर्ड करो। Thank you so much, lots of love to all the people, bye bye and take care.